तो हम आपको डिवाइस पर लेकर के आ चुके हैं। सबसे पहले हम B S V D account opening पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में चेक मार्क पर हम क्लिक करेंगे, चेक बॉक्स पर, और प्रोसीड पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद में हमें यहाँ पर आधार कार्ड, कस्टमर का जो भी है आधार कार्ड नंबर डाल लेना। मैंने यहाँ पर डाल लिया है। चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, ओके पर यहाँ पर डाल देना है, एजेंट का डिटेल आ जाता है और प्रोसीड पर हम क्लिक कर देंगे। फिर हमें चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करेंगे तब यहाँ पर है कस्टमर का अकाउंट, सॉरी फिंगर यहाँ पर लगाने के लिए कीप फिंगर बारे में बोलेगा। यहाँ पर फिंगर लगवाने के बाद में मैंने यहाँ पर प्रोसेस चल दिया है फिंगर लगाने के बाद में, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा एक एक स्टेप के साथ। अब यहाँ पर आपको एक स्टेप दिख रहा है, ये यहाँ पर हम नो कर देते हैं। यहाँ पर पेन वैलिडिटी के बारे में बताया तो नो कर देंगे। फार्म साठ पर हम क्लिक करेंगे क्योंकि ये कस्टमर के पास में पैन कार्ड नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फार्म साठ वैलिडेट नहीं कर रहा है, ठीक है, अलाउ नहीं कर रहा है। तो हमें क्या करना चाहिए, ओके पर हम क्लिक कर देंगे। जब यहाँ पर पैन नंबर मांग रहा था तो नो कर दिया। अब मैंने दोबारा उसी प्रोसेस के प्रोसेस को कर रहा हूँ तो यहाँ पर फिर से वही चीज़ लेकर के आ रही है। तो हमें पेन एबिलिटी पर हम यस करेंगे यहाँ पर। तो क्योंकि पैन कार्ड के आधार पर कस्टमर दूसरा कस्टमर है, उसका पैन कार्ड यस कर दिया मैंने। अब यहाँ पर हम पैन नंबर डालेंगे और वैलिडेट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। पैन नंबर हम डाल लेते हैं। पैन नंबर डाल के वैलिडेट पर क्लिक कर दिया है। अब आगे देखते हैं क्या आता है प्रोसेस में। यहाँ पर जो है PAN number has been validate successfully लिख करके आ चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आगे इसको ओके करने के बाद प्रोसीड करेंगे, ठीक है। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जब पैन कार्ड का जो सक्सेसफुली वैलिडेट आया उसको ओके करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, आधार सीडिंग कॉन्सेंट, ठीक है। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। आधार यहाँ पे लिखा है availing A P S Aadhaar enabled payment system, दूसरा बोथ फॉर मैपिंग और तीसरा ओनली। तो दोनों नीचे को, नीचे वाले ऑप्शन को छोड़ करके आपको सबसे ऊपर वाले पे क्लिक करके और फिर आगे आपको चेक मार्क पर क्लिक करके और प्रोसीड कर देना, ठीक है। यहाँ पर I agree पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड करेंगे, तब आपको आगे कौन सा स्टेप मिलेगा मैं आपको बताता हूँ। इस तरह का इंटरफेस आने के बाद में हमने यहाँ पर जब क्लिक किया और I agree पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में प्रोसीड कर देंगे। प्रोसीड करेंगे तब आगे देख देखिए यहाँ पर स्टेप क्या आ जाते हैं। ये सारा डिटेल आ चुका है, लगभग में कस्टमर का डिटेल भरा होगा। अगर कहीं पर स्टेप छूट जाता है तो वहाँ पर आप देख लीजिएगा कि किस चीज़ के लिए। जहाँ पर ये स्टार देख रहे हैं लगे हुए, ये सारे के सारे स्टार कंप्लीट होने चाहिए, बाकी बिना स्टार वाले अगर छूट भी जाते हैं कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब सिंगल कस्टमर, सिंगल नेम होगा कस्टमर का तो अभी तो इसमें प्रोसेस नहीं होगा, आगे आगे नहीं बढ़ेगा। अब यहाँ पर मैरिटल स्टेटस हमको क्लिक करना है। मैरिटल स्टेटस क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सारी डिटेल्स है, मैरिड है, अनमेरिड है, विधवा है, जो भी होगा वहाँ पर लग भरना पड़ेगा। फादर की डिटेल आपको भर देनी है यहाँ पर, फादर का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। लास्ट नेम अगर किसी जो है नहीं है उसमें आधार कार्ड में तो आपका प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा, क्योंकि ये मैं देख देख चुका हूँ, ठीक है।
एम आर एस माता जी का ये चुनेंगे, उसके बाद में यहाँ पर माता जी का फ़र्स्ट नेम और सेकंड नेम या लास्ट नेम डाल देंगे, ठीक है। जैसे इनकी माता जी का नाम मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ, मैंने डाल लिया। अब ऑक्यूपेशन यहाँ पर चुनना है। ऑक्यूपेशन का मतलब है इनका व्यवसाय क्या है, तो कस्टमर का व्यवसाय आप चुन सकते हैं। इतनी सारी डिटेल है यहाँ पर, कोई भी कस्टमर का जो है आप चुन सकते हैं। मैं यहाँ पर लेबर चुन देता हूँ इनका, ठीक है। मैंने यहाँ पर लेबर चुन लेना है। लेबर यहाँ पर चुनने के बाद में आगे प्रोसेस जब आगे बढ़ाएंगे, पैन कार्ड तो वैलिडेट पहले से ही हो गया, परमानेंट एड्रेस भी हो गया। अब यहाँ पर जो है परमानेंट एड्रेस में डिस्ट्रिक्ट चुनना है। डिस्ट्रिक्ट जो भी है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट जो भी है आपको चुन लेना है अपना डिस्ट्रिक्ट। मैं यहाँ पर किसी भी चीज़ को ब्लर नहीं करूँगा, वो इसलिए क्योंकि अगर मैं कर दूंगा यहाँ से ब्लर मतलब हाइड कर दूंगा तो आपको प्रोसेस समझ में नहीं आएगा। तो मैं यहाँ पर हाइड नहीं कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं। कस्टमर जहाँ का है मैं वहाँ से डिस्ट्रिक्ट चुन लेता हूँ। यहाँ पर सिटी आपको चुनना है, मैं सिटी यहाँ से चुन लेता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर देखिए कहाँ पर गया, ये आ गया, हाँ जी, ये मैंने डिस्ट्रिक्ट चुन लिया। डिस्ट्रिक्ट चुनने के बाद में आपको पिन कोड डाल देना है। पिन कोड तो ऑलरेडी भरा, भरा हुआ है। अब यहाँ पर आपको एड्रेस वैलिडिटी में आपको क्या चुनना है, एड्रेस वैलिडिटी मतलब यहाँ पर कब से आप रह रहे हैं, एड्रेस की जो है क्या चीज़, कितने दिनों से आप यहाँ पर रह रहे हैं। तो कस्टमर की जो डेट ऑफ बर्थ होती है वही डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा, क्योंकि लगभग में सभी कस्टमर जन्म से इधर उधर नहीं रहते हैं, जहाँ जन्म होता है वहीं पर रहते हैं। कभी-कभी कोई कस्टमर आ जाता है कि हम इतने दिनों से यहाँ रह रहे हैं, ठीक है, तो आपको जो जन्म तिथि है वही डाल देनी है, ओके। यहाँ पर जो ऊपर का सिस्टम आपने सही कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर वही डालना है जो आधार कार्ड में अपडेट है। नंबर डालने के बाद में वैलिडेट कर देना है। मोबाइल नंबर वैलिडेट हो गया, अब हमने ओके कर दिया। ओके करने के बाद में यहाँ पर सिटी ऑफ बर्थ डालना है कस्टमर का। कस्टमर का जो है कौन से ज़िले में जो है, कौन से शहर में जन्म हुआ है, तो यहाँ पर सिटी ऑफ बर्थ डाल दिया मैंने। उसके बाद में कस्टमर अगर ईमेल आईडी डलवाना चाहता है तो आप डलवा सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, चाहे तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पर ईमेल आईडी का मतलब है मस्ट भी इंटरनेट बैंकिंग सर्विस के लिए ईमेल आईडी ज़रूरी है, अगर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वरना कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब हम अगले स्टेप पर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर कस्टमर की ईमेल आईडी डाल देता हूँ, उसके बाद में अगले स्टेप पर क्लिक करेंगे कस्टमर अदर इन्फॉर्मेशन पर। अब हम इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले कस्टमर टाइप आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। इसमें जो भी हो आप कस्टमर टाइप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जो है अदर भी सिलेक्ट कर सकता हूँ या एग्रीकल्चर या सैलरीड। मैं यहाँ पर कस्टमर के आधार पर कस्टमर ने बताया सैलरीड सिलेक्ट कीजिए, मैंने सैलरीड सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद में हमें यहाँ पर फार्मर सेलेक्ट कर देना है। कस्टमर कास्ट जो है ओबीसी कम्युनिटी में हिंदू सेलेक्ट कर देना है।
कस्टमर कास्ट क्या सिलेक्ट करनी है आपको? S C S T O B C general, इनमें से जो भी हो कस्टमर को सिलेक्ट कर देना, ठीक है। यहाँ पर कस्टमर मेरे पास ओ बी सी का है, मैंने ओ बी सी सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पर डिसेबिलिटी सिलेक्ट करने के लिए बता रहा है, मैंने नो कर दिया क्योंकि किसी प्रकार की अपंगता कोई नहीं है। आधार कार्ड का पूरा डिटेल यहाँ पर आपका भरा हुआ है, लेकिन डेट ऑफ इशू आपको वहाँ पर लिखनी किस तारीख को आपका आधार कार्ड इशू कर दिया गया था। यहाँ पर दो प्रकार का चेक मार्क लगेगा, ठीक है। उसके बाद में आपको आगे सिस्टम में क्लिक करना है तीसरे स्टेप पर। आप देख लें, कोई देख लीजिए कोई हाँ जी, ये मैंने मैंने आपको यहीं पर बताया था ना कि दस हज़ार की जगह आपको जो है एक लाख भरना है। Total income, annual average annual income जो है वो एक लाख भर देना है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक लाख भर देता हूँ और फिर स्टेप तीसरे स्टेप पर क्लिक करता हूँ। इस तरह का आपको स्टेप मिलेगा। यहाँ पर हम के वाई सी फ़ोटो देख रहे हैं, आधार कार्ड का आ गया, सबमिट पर क्लिक कर देंगे। सबमिट पर मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद में देखते हैं क्या प्रो, क्या प्रोसेस होता है। यहाँ पर इस तरह का एक इंटरफेस यहाँ पर निकल के आ चुका है, आपका कस्टमर आईडी जनरेट हो चुका है, ठीक है। अब इसका प्रोसेस आगे के लिए चला जाता है। Failed to download D I S trick master, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, एरर आ गया। अब आपको यहाँ पर कस्टमर इन्फॉर्मेशन वन आ गया, ठीक है। फिर आ गया कस्टमर इन्फॉर्मेशन टू और कस्टमर यहाँ पर लास्ट में आपको तीन डिक्लेरेशन, तीन चीज़ें और मिलेंगी। कस्टमर फर्स्ट इन्फॉर्मेशन में आपको सारा को डिटेल मिल जाएगा। यहाँ पर B C agent I D, C I F sole I D, customer middle name, second name, सब कुछ मिल जाएगा। फिर आपको विलेज आपको यहाँ पर चुनना पड़ेगा, विलेज कौन सा है, ठीक है। मैंने यहाँ पर विलेज चुन लिया है। उसके साथ में आपको नॉमिनी की डिटेल आगे भरनी है। नॉमिनी की डिटेल आपको बता देते हैं क्या क्या चीज़ भरनी है। यहाँ पर आपको नॉमिनी का नाम डाल देना है, मिडिल नेम और last name, sorry first name और लास्ट नेम। उसके बाद में नॉमिनी मेल फीमेल जो भी है, नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ ये भी डाल देनी है। रिलेशन विद कस्टमर, ठीक है। उसके बाद आपको फॉलो करना है क्या चीज़, मैं आपको बताता हूँ आगे। नॉमिनी की डिटेल यहाँ से शुरू हो जाती है। नॉमिनी डिस्ट्रिक्ट चुन लेना है, कौन है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट से है। नॉमिनी का पिन कोड चुन लेना है, नॉमिनी की कंट्री चुन लेनी है। उसके बाद में मोबाइल नंबर, टेलीफोन ये डालना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। फिर नॉमिनी की जन्मतिथि और क्या माता पिता भाई बहन किसको बनाया है वो आपको चुन लेना है। उसके बाद में आपको एड्रेस सारा डाल लेना है, नॉमिनी की स्टेट वगैरह सब कुछ डालने के बाद आगे आपको कस्टमर फेज़ टू में क्लिक करना है। फेज़ टू में यहाँ पर शुरू में आपको दो चीज़ें और भरनी पड़ेगी। ऑन हाउस, अपना हाउस है या नहीं, यस या नो में, ठीक है। ऑन फार्म, आपका फार्म है या नहीं, यानी नो या यस। नंबर ऑफ एनिमल्स ये भी भरना पड़ेगा। उसके साथ में एनी अदर नो। उसके बाद में existing bank account of family members household, अगर है तो यस कीजिए, नहीं है तो नो कीजिए, ठीक है। इंगेज इन कल्टीवेशन, इसमें आपको नो कर देना है। S M S alert facility to be enabled, ये यहाँ पर यस है तो इसमें डिक्लेरेशन कर देना आपको, ठीक है। फिर यहाँ पर आगे आपको मिलेगा S M S alert declaration, S M S alert के लिए। फिर डेबिट कार्ड इशू किस नाम से होना है, नाम क्या प्रिंटेड करना है वो डाल देना है। उसके बाद में आपको variant of debit card, RuPay debit card मिल जाएगा। रूपे डेबिट कार्ड पर हमें क्लिक कर देना है।
RuPay debit card insurance issuance declaration पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद हमें अगला स्टेप फॉलो करना है। सेल्फ डिक्लेरेशन पर हमें क्लिक करने के बाद में जो है आगे थर्ड नंबर पे हमें क्लिक करना है, कस्टमर डिक्लेरेशन पर। हम यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस कुछ मिल जाएगा। अब हम इसको थोड़ा नीचे कर लेते हैं। तो इसमें आपको क्या करना है, B S B D account declaration, E K Y C declaration, P M J D Y O D declaration, ठीक है, फटका डिक्लेरेशन और जनरल डिक्लेरेशन, सभी पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद में आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप प्रोसेस चलना शुरू हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। प्रोसेस चलने के बाद में आपको क्या निकल के आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ वो भी। यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस आपको यहाँ पर निकल के आ जाएगा। B S B D account opening K Y C, customer acknowledgement receipt, ये रिसिप्ट पूरा निकल के आ जाएगा। इसमें अकाउंट नंबर आपको मिल जाएगा, C I F number, U I D number, account balance, सारा कुछ इसमें दिखाई दे जाएगा विद एड्रेस के साथ में, ठीक है। अब मैं आपको आगे लेकर के चलता हूँ। इस तरह से आपको नीचे एक डिपॉजिट का ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट और बैक। इसमें प्रिंट आपको दो कर लेने हैं। मैं यहाँ पे दो प्रिंट करता हूँ, ठीक है। दो प्रिंट इसलिए करता हूँ कि एक कस्टमर को दे देता हूँ और एक फार्म के साथ में लगा के बैंक में जमा कर देता हूँ। दूसरा डिपॉजिट का ऑप्शन जब आता है तो आपको ऑनलाइन यहीं से तुरंत उसके अकाउंट में, जो भी कस्टमर है उसके अकाउंट में पैसे डिपॉजिट कर देने हैं। जितना डिपॉजिट करेंगे उतना कस्टमर से ले लेंगे, ठीक है। जितना भी डिपॉजिट करना है, सौ, दो सौ, पाँच सौ जो भी डिपॉजिट करे कस्टमर उस, उत, उतना ही डिपॉजिट करना है और कस्टमर से पैसे ले लेने हैं, ठीक है। तो आज।